लेट स्टार्ट विद वोमिन्स एजुकेशन अब जो महिलाओं की शिक्षा थी हमने पिछले लेक्चर में थोड़ा सा बात किया था कि इस्त्रियों की शिक्षा वैदिक काल में किस तरह थी तो जो इस्त्रियों की शिक्षा थी वह वैदिक काल के दोर सुन में रिगवेद में भी अग उत्तर वैदिक काल में हो दोनों में महिलाओं की शिक्षा बनी रही और रिगवेद के काल में घोशा, रोमशा और लोकवुद्रा तीन इस्त्री रिशियों के बारे में उलेक मिलता है और इसमिद्री ग्रंथों में इनको वेद ब्रह्म वादिन्यों के रूप में उलेक मिलता है और उन्हें उपनेयन का अर्थात वेदों के अध्यंकी शिक्षा का अधिकार गिया गिया तो एक बहुत महत्पून सवाल पहले ही लाइन से उभर कर सामने आता है कि घोशा, रोमशा और रोपमुत्रा कौन थी? घोशा, रोमशा और रोपमुत्रा कौन थी? अब देखे, इसमें दो शब्द जो हैं वह आपको परशान करेंगे जो मने दो चीजे एड़ की हैं यह वैदिक काल की थी यह उत्तर वैदिक काल की थी जसी हो सकता है आपको चार में से सारा रहा हो लोपा, सरी घोशा, रोमशा, लोपमुत्रा यह तीन महिलाएं कौन थी? A. यह वैदिक काल की महिलाएं थी? D. यह उत्तर वैदिक काल की महिलाएं थी? C. यह गुप्त काल की महिलाएं थी? D. यह हर्श काल की महिलाएं थी? अगर आप इस सवाल को जानते हैं कि यह गुप्त काल की और हर्श काल की नहीं थी? फिर भी आपका सवाल यहाँ पर फाइन हो चुका है वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल? जस्ट आप इस पर concentrate करिए कि या वैदिक काल की महिलाएं थी या वैदिक काल की विद्वान महिलाएं थी या उत्तर वैदिक काल की विद्वान महिलाएं थी आप देखें फरक क्या हो रहा है वैदिक काल में रिगवेद भी है और रिवेद के बाग का भी समय है उत्तर वैदिक काल से रिवेद बाहर हो गया है पहला भी यो आंसर है पूरी तरह सही नहीं है चुकि यह आंसर हुआ चाही था यह है रिवेद काल की है लिए एक्जामनर आपके इस बात को टेस्ट करना चाह रहा है कि आपको वैदिक काल में उत्तर वैदिक काल में फरक पता है ते उत्तर वैदिक काल की नहीं वैदिक काल की थी You got this question? Just try to understand the fineness of the question Ashok, you got it or no? I started with Ashok You got this issue? कि विवेद वैदिक काल की चार विद्वान महिलाओं का लेख है गोशा, रोमशा, लोगमुद्रातीन कर लेखें? इससे सवाल पूछा आपसे, यह वैदिक काल की विद्वा में रहे थी? यह उत्तर वैदिक काल की थी? यह गुप्त काल की थी? यह हर्ष काल की थी? आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है, आपने कह दिया कि यह गुप्त हर्ष के रही थी? यह इनका नाम ने पढ़ा हुआ है रिगवेद काल में अब आपके साथ समस्या क्या रही है? वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल के वीच में से एक को चूज करने की उत्तर यह भी सही र हुआ है, उसने रिगवेद शब्क को हटा दिया, उसने शब्द का इस्तमाल कि वेदिक काल, उत्तर वैदिक काल से रिगवेद बाहर होता है, तो अगर आप इस सवाल को फाइनृस में आपदेंब्प करिए, तो आप पारहे हैं, जो सवाल का उत्तर नंबर दो है, वह वेत को साथ लेकर चल रहा है, तो by the theory of the elimination, you are saying that all these three is not possible, the only concluding part is the first answer, समझा रहे हैं, समझा रहा हैं, दूसरा क्या है, इनको कहा क्या जाता था, इनको ब्रह्म वादिलीों के रूप में उलेक किया गया, अगला सवाल क्या बन गया, वैदिक काल में ब्रह्म वादिली किसको कहते थे, और उन्हें वेदों के अध्यन और उपनें संसकार का अधिकार था, अगला स्वाल वना दीजिए अब वैदिक काल की महिलाओं के बारे में क्या-क्या तथ्य सही है ए गोशा, रोमशा, उर्लोक, मुत्रा ऐसी विद्वान महिलाएं वैदिक काल में अरिक वेद में दुरोशत कर्च्वान पर सकते हैं प्राप्त होता है उन्हें बर्म्र वेदिन कहा गया सीख उन्हें वेद के अध्यन उन्हें उपनेन का अधिकार था और वेद के अध्यन की देख्छा पानी का अधिकार था अब एक जो आम हमाई समज्च है महिलाओं के बारे में वो अदख टाईप की है है अगर हम ठीक से हम इतिहास को न पढ़ें है वह एक समझ हमारे अंदर विक्सित की हुई है चाहिए बोग गलत भी नहीं है वो कि महिलाओं को शुच्छा का अधिकार नहीं था तिक जो रिक्वेद का समय था वो आनक था वहाँ पर महिलाओं को अधिकार था और परवर्ति काल में महिलाओं के अधिकारों में कटोत्री हुई है और उस समय दो तरह की महिलाओं के बारे में हमको जाकारी मिलती है यह जो तीन महिलाए थी इनको ब्रह्म वादनी कहा गया साथ साथ जो दो महिलाए थी गारगी और मैत अब लोपा, घोशा, रोमशा, लोपमुद्रा और गारगी और मेत्री इन तीनों से एक इस्टिप उपर थी जो घोशा, रोमशा, लोपमुद्रा थी इनसे एक इस्टिप उपर थी गारगी और मेत्री जो दार्शनिक समस्याओं पर चितन करती थी अगर इस सवाल को question में डाल दिया जाए जिसमें घोशा, रोमशा, लोपा, मुत्रा और गार्गी और मेत्री के बीच को फर्क कर दिया जाए तो सवाल गया काम से इसका दूसरा सवाली बन सकता है कि घोशा, रोमशा, लोप, मुत्रा, ब्रह्म, बादनी थी और गार्गी और मेत्री दाश्लिक चिंतन करती थी लेकिन यह जो दाश्लिक चिंतन की परंपरा थी, वह परवरती कालों में हतोत सहित की गए यहां से रिगवेद के काल में उत्तרवेदिक काल में फरक बिखे रकांता है कि जो रिगवेद के समय में महिदाओं को शुच्छा का अधिकार था वह उत्तर वैदिक काल में नहीं मिला था और हमको इस बात का भी प्रमाण मिलता है जो कि हमने गुख सूचों में यह प्रमाण प्राप्त किया है कि पति के साथ पत्नियाँ वैदिक मंत्रों का चार्ण करते थी अगें इसी लाइन को फाइनमेस करते हैं इस पर इजाम कर था स्वास्त G Flex静 के साथ पत्नी का यग में बैठना आपृड। अब पती के साथ पत्नी का मंत्र का चार्ण करना तो अलावलग चीज़े हो गई है, जो दूसरी चीज़ है जिसमें पती के साथ पत्नी का वैदिक मंत्रों का चार्ण करना, चार्ण करती है, यह पत्नी की शिक्षा का दियु तक है, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं उसी लाइन को तोड़ने की कोशिच कर रहा हूँ, आप नौट डूइन दूइन वाट्स और रीडिंग यह जो एडवांस कल्चर की बुक से सब में लिखा हुआ है, आप चाहिए जिस एडवांस कल्चर की पड़े, सब में आपको भी ले जाएगा, लेकिन उसको फिर डिसट कैसे किया जाए, तो जो दूसरी एक चीज आती है, कि पती के साथ पत्मी मंत्रों का उच्ण करती थी, इस से दिखता है, कि वह काफी शिक्षित होती थी, और यकियों में भाग ले सकती थी, और ऐसी कई प्रसिद भिक्षुणियों का उलेक मिलता है, जिन्हों में बुद्ध धर्म की प्रचार में महत्पू भाग लिया, तो आपने वैदिक धर्म भी समझ लिया, बुद्य धर्म में भी ऐसी घुक्षों का उलेक पूलता है, जुनों ने धर्म की प्रचार में भाव लिया, और ऐसी मेधावी महिलाओं को थीरी थीरी कहा जाता था, और जिनमें धम दीना सबसे प्रवक थी, तो जैसे आपने लोपा, घोशा, रोमशा, लोपा, मुद्रा, मैत्री और गारी का नाम याद किया, वैसे नाम याद करिया धम दीना का, तो आपको दोसी चीश क्या मिल गई है, कि महिलाओं की सक्री भागीदारी वैदिक शोतों में नहीं है, धर्म के शोतों में भी है, और जो राजाओं की पुत्रियां थी, वह भी प्रसिद्ध थी अपनी विद्वता के लिए, विमिसार की पुत्री थी सोमा, चम्पा, किसा, गौतमी और लामल सुनरी, तो आप यह याद रिखे, चार नाम याद थी, विमिसार की पुत्री थी, सोमा सब्स्रे महत्य पूत्री उसमें सुमा चम्पा, गदूमा मैं अजिकरत काम हो जाएगा, वह भी पुद्वान थी, और मुक्का उस समय एक अच्छी वक्ता हुआ करती थी, अब यह सवाल महत्पूर क्यों हो गया, कि उस समय बहुत अच्छी वक्ता महिलाएं नहीं हुआ करती थी, तो सुक्का एक मह जब आप मेंस में वोमेंस इपाउर्मेंट का सवाल करेंगे, और अगर आप कुछ शुच्छा से सम्मदित कोई प्रशन हल करेंगे, तो इसको आप जरूर लिखिएगा, कि हमारे वैदिक परंपरावां में दो-तीन लाइन काम हो जागा, ज्यादा कम ज़ोरत ही है, दो-ती सुसंद्रियों का उत्रमिता है, और जो मथूरा से अविलेक प्राप्त हुआ है, उसमें श्राविका, शद्धाचारी और शिष्णी जैसे शग्रते हैं, इससे लगता है, कि जहन धर में महिनाएं बहुत एक्टिवूर से शिच्छा के छेतर में सक्री थी, और जो चात्रा आये थी, उनको किसी शद्धाचारी के पास रखा जाता था, और किसी पुरुष्गुर के द्वारा शिच्छा देने को रोक थी, और जो हम महावस्तु एक ग्रंथ है, उसको वरन देखे, उसमें महिनाओं की साहितिक प्रविल्टा का लेख है, और एक कारीगर की पुत्री अमरा में साहितिक प्रविल्टा का उलेख है, तो महावस्तु में महिनाओं की साहितिक प्रविल्टा का उलेख है, और अमरा एक कारीगर की पुत्री थी, कारीगर की पुत्री की इसाहितिक प्रतिभाग को प्राप्प करना उस समय के सामाजिक परिवेश में एक काफी पड़ी बग्यास किती है दूसरा एक लिखा गया काम सोट इसके लेखक थे वास्याय वह इसा की चौथी शताब्दी के थे एक काम आप लोग और करिएगा हर रचना के साथ हर काम के साथ आप कालकन जो मोटा मुडी सोजिएगा जो कई बारों सीरीज बनाने के पूब करते हैं कौन पहले हुआ कौन बाद हुआ तो जो कामशास्त्र का गरंथ है कामसूत्र जिसके लेका को बात से आए उसमे ग्यान की उन चौसट शाथःकां का उलेख किया गया है जिनका अध्हन इस्तिया क्या करती थी तो कामसूत्र एक ऐसा ग्रंत था जिसमें शारिदिक सुख को लेकर 64 क्रियाओं का खुल्ले किया गया है और उसका अध्यन पुरुष तक ही सीमित्न था उसका अध्यन महिलाएं भी किया करती थी यह समाज के खुलेपन का या पारदर्शिता का एक दियोतर भी कैसके दिया लड़कियों को जो इस शिख्षा पारदर्विक ग्यान विच्ञान के शिख्षा साथ साथ निर्वत्यक इकला का प्रशिख्षों ता था और जो हर्श की बहन थी राजश्री और विधर्व की राज़कुमारी मालुका दो ऐसा जिक्र मिलता है राजश्री का जो हर्श की बहन थी और विदर्व की राजकुमारी मालविका है इन दोनों ने निर्टिकला का प्रशिष्ण दिया था और हर्श को हर्श की प्रिदर्शिका जो हर्श ने किताब लिखी है प्रिदर्शिका उसमें गायन नित्वाद को किसी भी कुलीन कन्या के गुणों में गिनायता है तो जो एक किताब है हर्ष की प्रिदर्शिका उसमें किसी कन्या के पास अगर ये तीन गुण है तो वह एक अच्छी बात मानियाती थी और राज शेखर ने इस्त्रियों की काव रचना कोशल काउने किया है तो यह दो ऐसे महत्यपूर ग्राद धिनलते हैं जो यह कहते हैं कि महिलाओं में पारगपरिक शिक्छा के साथ साथ अगर गायन दित्य और वात्य का जानकारी है तो वह एक कुलीलता की बात कहिए आती है अच्छी इंडियन लर्निग हम अब आते हैं जो वोमेंज की इंपॉर्मेंट है मेरे खास इतना को कम होना चाहिए हम मिद्धियर्श की बात बात देकरते हैं भारत बात कर लेते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट इशू है उच्छ शिक्षा के केंद्र जैसे कल हम लोगोंने बात किया था कि उच्छ शिक्षा के केंद्र कैसे स्थापित हो रहे थे और कैसे हिंदू शिक्षा पद्धती में और बौध शिक्षा पद्धती में फर्त था जहां बौध शिक्षापददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददद बौधर्म जैन धर्म तीरों में इस्त्री की शिक्षा का मुद्धा था जैन धर्म में भी कई जो पढ़ी लिखी जानकार महिलाओं का उलेख मिलता है और जो मत्हुरा से एक उलेख वाक्त हुआ है उस उलेख में श्राविका, श्रधाचारी और शिश्ने इन शब्दों का जिक्षा मिलता है और इन धर्म अभी अगलेखों में युद्धित इस्त्रई क्रूप में दीना, बसुला और बलहस्त्री का उलेख मिलता है तो जो मतुरा से जैन का एक अगिलेक मिला है उसमें दो चीज़ मिल रही है एक तो पदनाम मिल रहा है तीन पदनाम मिल रहे हैं उसमें श्राविका, शद्धाचारी, शिश्नि, दूसरा तीन नाम मिल रहे हैं दीना, वसुला और पलहस्तिन, यह दिखाता है कि जैन के समय में आचार के काम में शिक्षा दिले कार में महिलाएं शामिल थी और जो नाम है यह उनके नाम है जिन्होंने जैन धर्में शिक्षा प्रदान करने महत दिया और जब छात्राएं आती थी जैन धर्में शिक्षा को प्राफ्ट करने के लिए तो उन्हें किसी स्रद्धाचारी के पास रखा जाता था लेकिन पुरुष शिक्षा से रोक नहीं था यह प्रिफरेबल था कि जो लड़कियां पढ़ने के लिए आएंगी वह किसी स्त्री के पास रहें तीन नाम जिक्ष हुआ है उसमें से एक स्रद्धाचारी था जिसके पास रहकी पढ़ती थी लेकिन ऐसा कोई रोक नहीं था कि पुरुष शिक्षा पुरुष दिक्षा दे नहीं सकता है अब इस सवाल को अगर इस तरह से टर्ण कर दिया जाए कि जो लड़कियां शिक्षा के लिए आती थी वह किशी स्रद्धाचारी के पास रहकर शिक्षा प्राफ करती थी जैन धर में शिक्षा पुरुष लड़कियों को नहीं देते थे जैन धर में पुरुष भी लड़कियों को शिक्षा दे देते थे जैन धर्म में श्रद्धाचारी, शिष्णी और श्राविका का उलेक मिलता है जो शिक्षा के प्रसार से सम्दित है अब यह सवाल बना जैन धर्म के शिक्षा के दीने के सुरूप लेके अब पता नहीं है सवाल आए अगर नहीं है पता नहीं है I am always telling you मुझे कुछ पता नहीं है My job is only to penetrate as much deep as possible लेकिन यह सम्भावना बहुत जाता है कि इतना टफ सवाल नहीं बनाए जाएगा तो इन सवालों से कुछ निकाल के सवाल बनाया सकते है अब आप आसान पढ़ना चाहते हूँ, it's your choice but I cannot go for the easy way तो I, My job is updating, my Whilst, I may be like कि I am lost P